हम महिलाएं घर, किचन और बच्चे तीनों ही संभालती हैं और तीनों को संभालते हुए कुछ प्रॉब्लम को फेस करती है। इन प्रॉब्लम का सॉल्यूशन अगर वक्त पे ना किया जाए तो हमारे बहुत सारे पैसा और वक्त लग जाता है। तो चलिए आज जानते हैं हम कुछ ऐसे यूज़फुल हैक जिससे हमारे टाइम और पैसा दोनों ही बचने वाला है। ये वाला यूज़फुल तरीका आपके बहुत ही काम आने वाला है। हमारे घर में कुछ इस तरीके के तेल के कैन आते हैं। कोई सा भी तेल जब आपके घर में आता है, हम जब उसे किसी छोटी बोतल में ट्रांसफ़र करने की कोशिश करते हैं तो एक प्रॉब्लम हम फेस करते हैं कि हमारी बोतल होती है उसमें तेल आता नहीं है क्योंकि बोतल का साइज़ थोड़ा छोटा होता है और हमारे पास कूपी ना हो तो हम क्या करें। तो हम यहाँ पर एक तरीका अपना सकते हैं जिसकी वजह से ये जो तेल है इसमें बहुत आसान तरीके से आ भी जाएगा और तेल की बोतल मेसी मेसी भी नहीं होगी। तो इसके लिए हमने लेना है इस तरीके का प्लास्टिक वाला वेफर जो हमारे बच्चे लेकर आते हैं। इसमें कभी कुरकुरे आते हैं तो कभी चॉकलेट्स आती है। इस वेफर का हम यूज़ करेंगे यहाँ पर एक कुपी की तरह। इमरजेंसी में ये वाला ट्रिक आपके बहुत ही काम आने वाला है। तो बस हमने इस तरीके से कट लगाना है।
आप घर के बच्चे भी आसान तरीके से इसमें ऑयल ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे बच्चे को ये बहुत ही डिफरेंट तरीका लगा तो उसने मेरा हेल्प किया है। तो ये काम ना एक छोटा सा बच्चा भी कर सकता है। तो बस इस तरीके से हमने इसे पकड़ना है और ऊपर से इसमें तेल डालते जाना है। आप देखेंगे बहुत ही आसान तरीके से बिना बोतल में तेल फैले हुए ये ऑयल इस बोतल में आ जाने वाला है। तो बस आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है कि इसे एकदम से नहीं भर देना है, ज़्यादा भर देंगे तो ऑयल बाहर निकल जाएगा। बस थोड़ा थोड़ा हमने इस तरीके से करते जाना है और ऑयल आराम से बोतल के अंदर आ जाने वाला है। तो ये वाला यूज़फुल ट्रिक आपने यूज़ करके देखना है क्योंकि ये बहुत ही जुगाड़ू ट्रिक है, सिंपल सा है और यूज़ एंड थ्रो वाला हैक है, यानी कि आप इस प्लास्टिक को बाद में फेंक भी सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारा तेल इस कंटेनर में से निकला है। आपको भी जब किसी बड़े कंटेनर से छोटे कंटेनर में तेल ट्रांसफ़र कराना हो और आपके पास किसी तरह का कूपी ना हो तो आप ये प्लास्टिक वेफर वाला हैक अप्लाई कर सकते हैं। इससे ऑयल भी आसानी से निकल जाता है और बोतल जो होता है वो भी मैसी नहीं होता है और एक बूंद ऑयल भी बाहर नहीं जाता है। यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल आप देख सकते हैं, पर ये अंदर की तरफ है, बाहर की तरफ नहीं है। तो बच्चे ने बहुत इंटरेस्ट के साथ ये काम किया है। तो आप भी इस तरीके की न्यू न्यू ट्रिक अपने बच्चों के साथ शेयर करिए, यकीन मानिए उन्हें भी अच्छा लगेगा और आपके काम भी बन जाएंगे। तो ये वाला यूज़फुल हैक आपको कैसा लगा है कमेंट ज़रूर कीजिएगा। पर्सनली मुझे ये बहुत अच्छा लगा और बच्चे को तो बहुत ही अच्छा लगा कि ऑयल एक वेफर की मदद से भी कुछ इस तरीके से बोतल में आ जाता है। अगला यूज़फुल हैक है मेरा शैम्पू के पाउच को लेके। तो हमारे घर में इस तरह के शैम्पू के पाउच आते हैं जिसमें हम शैम्पू यूज़ कर लेते हैं, पर इन पाउच को अक्सर हम फेंक दिया करते हैं। पर यकीन नहीं मानेंगे इसमें भी थोड़ा बहुत ना शैम्पू रहता है जिसे हम डस्टबिन में फेंकते हैं और प्लास्टिक है तो जल्दी से ये गलता भी नहीं है और किसी पशु के मुंह में जाता है तो बहुत ही डेंजर हो सकता है। तो इस शैम्पू का भी हम यूज़ कर सकते हैं। अब इसका यूज़ हम कहाँ करने वाले हैं, तो हमारे किचन के जो डस्टर होते हैं आप उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास ये टॉवल है, इसमें मैंने तेल गिर गया था गलती से, जिसकी वजह से इसका जो ऑयली स्मेल है वो जा नहीं रहा था। तो उसको हम यहाँ ख़त्म करने वाले हैं। जो बैड स्मेल ऑयल की है उसको हम ये शैम्पू के जो पाउच है इससे ख़त्म करने वाले हैं। यहाँ पर आप दो तरीके यूज़ कर सकते हैं कि इस तरीके से शैम्पू के पाउच में से शैम्पू भी निकाल सकते हैं और चाहे तो किचन डस्टर के लिए या कोई ऐसा कपड़ा जिसमें से बहुत बैड स्मेल आ रही है उसको भी निकाल सकते हैं। अगला यूज़फुल हैक है मेरा रबड़ को लेके। जब हमारे हाथों में कुछ इस तरीके रबड़ घर में आते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, इस तरीके से हाथों में डाल लेते हैं। स्पेशली हम लेडीज़ों का ये आदत होता है, पर ये बहुत ही गलत तरीका है। आप इसे हाथों में डालने की बजाय कुछ इस तरीके से चूड़ी में डाल सकते हैं। मेरे हाथों को आप ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल इस तरीके से हमने एक नोट लगाना है और इस तरीके से चूड़ी में डाल लेना है, क्योंकि इमरजेंसी में ट्रिक हमारे काम आता ही है। जब हम घर की क्लीनिंग करते हैं तो रबड़ इस तरीके से हमारे हाथों में आ जाते हैं, तो आप इस तरीके से इसे चूड़ी में डाल लीजिए। हाथ में डालना एक गलत आदत भी होती है और ब्लड सर्कुलेशन भी बंद हो जाता है। तो यहाँ पर हमारे मेन टिप पर आते हैं हम। यहाँ पर हम शैम्पू के जो पाउच है अच्छे से इनको मैश करेंगे तो आप देखेंगे बहुत सारा शैम्पू इसमें से निकला है। मुझे अभी भी लग रहा है कि इसमें थोड़ा बहुत शैम्पू है, तो पाउच में इसी में रहने देती हूँ। और जो ऑयल वाला बैड स्मेल वाला कपड़ा है ये इसमें मैंने डाल दिया है। ये टॉवल बहुत ही अच्छा है, मैंने अभी नया नया ही इसे यूज़ किया था, पर इसमें ऑयल की वजह से मैं इसे यूज़ नहीं ले पा रही थी। तो शैम्पू में लगभग मैंने इसे आधे घंटे के लिए गला के रखा, उसके बाद में मैंने इसे वॉश किया। इसके अंदर का जितना भी बैड स्मेल है वो निकल गया है।
किचन में यूज़ होने वाले डस्टर पे भी ये ट्रिक आप यूज़ कर सकते हैं कि किचन के जो डस्टर होते हैं ना, उसमें भी कभी कभी ऑयल का बैड स्मेल बहुत ही ज़्यादा आता है, तो उनको क्लीन करने के लिए आप इन शैम्पू के पाउच का यूज़ कर सकते हैं। जितना भी बैड स्मेल होता है वो बहुत आसानी से निकल जाने वाला है। तो अगली बार जब भी आप शैम्पू के पाउच को फेंकते हैं तो ये वाला ट्रिक आप यूज़ करके देखिएगा। यकीन मानिए ये ट्रिक काम भी करता है और बहुत अच्छे से कपड़े की क्लीनिंग भी करता है। तो ये वाला यूज़फुल ट्रिक को आप यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले यूज़फुल हैक की तरफ। जब भी हम वॉशरूम में नया साबुन निकालते हैं तो उसके साथ ये पैकेट भी आते हैं और इन पैकेट को हम डस्टबिन में अक्सर फेंक दिया करते हैं, पर इन वेफर में से बहुत अच्छा खुशबू आता है और इन वेफर्स को हम डस्टबिन में फेंकने की बजाय बहुत अच्छा सा यूज़ ले सकते हैं। तो आज मैं बिना कट करे इन वेफर का यूज़ करके आपको बताने वाली हूँ और जो महंगे महंगे परफ्यूम हम खरीदते हैं उसके खर्चे से आप बच सकते हैं। तो चलिए इनका यूज़ हम देख लेते हैं। तो हमारे अलमीरा में से कभी कभी बहुत ज़्यादा बैड स्मेल आता है, कभी सीलन की वजह से आता है, तो कभी किसी गंदे कपड़े को हम रख देते हैं जिसकी वजह से आता है। यानी कि हम एक बार पहना और कपड़े को अगर अलमारी में रख देते हैं तो उसकी वजह से भी पूरी अलमीरा में से बैड स्मेल आने लग जाती है। तो आप यहाँ पर इन साबुन के खाली वेफर का यूज़ कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से कपड़ों के पीछे या आप चाहते हैं तो इसे एक पॉलीथीन में भी रख सकते हैं। मैं कुछ इस तरीके से आपको रख के दिखा रही हूँ। इस तरीके से जब आप रखते हैं तो एक हल्का हल्का सा जो खुशबू रहता है ना वो रहेगा और कपड़े में ये खुशबू बहुत ही अच्छा लगता है, क्योंकि नहाने में हम इन साबुन का यूज़ करते हैं। तो आप ये वाले साबुन के वेफर को आप आराम से कपड़ों में रख सकते हैं और कपड़े के लिए किसी तरह का एक्स्ट्रा कोई खर्चा करने से आप बच सकते हैं, क्योंकि बारिश का सीज़न आने वाला है और अक्सर बारिश के सीज़न में ये प्रॉब्लम होती है कि कपड़ों में से सीलन वाला स्मेल आने लग जाता है। तो जब भी आप साबुन खोलते हैं और खाली वेफर को डस्टबिन में फेंकने जा रहे हैं तो एक बार ये वाला ट्रिक यूज़ करके देखिएगा, कपड़ों में से बैड स्मेल वाला प्रॉब्लम हमेशा के लिए ख़त्म हो जाने वाला है।
तो ऐसे ही यूज़फुल ट्रिक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल पे बहुत सारे यूज़फुल ट्रिक है जो आपके काम आने वाले हैं, तो चैनल पे इन वीडियोस को आप ज़रूर वॉच करिएगा।
घर में छोटे बच्चे हैं तो ये वाला यूज़फुल हैक आपके बहुत ही काम आने वाला है। जब भी हम बोर्नवीटा या हॉर्लिक्स के इस तरीके पैकेट लेकर आते हैं, जो इस तरीके के प्लास्टिक पेपर वाले पैकेट होते हैं, इनको यूज़ करने में एक प्रॉब्लम होता है। जब हम इसे कट कर लेते हैं और दूध में जब बच्चों को हम देते हैं, वापस हम इसे पैक नहीं कर पाते हैं। अगर हम पैक करते हैं तो नेक्स्ट टाइम हमें फिर से इसे खोलना होता है। तो इसे बिना बार बार पैक किए हुए हमेशा कुरकुरा या जैसे फ्रेश होता है वो कैसे रखें कि ये जमे नहीं। बारिश का सीज़न आने वाला है तो क्या होता है, बहुत जल्दी से ये बोर्नवीटा जमने लग जाता है, हॉर्लिक्स भी बहुत जल्दी से जमने लग जाता है। तो इसके लिए हमें यूज़ करना है चीनी का डिब्बा, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है जो डेली ही यूज़ होती है, डेली ही हम बच्चों को दूध में देते हैं। तो आप इसे चीनी के डिब्बे में रख दीजिए और जब भी आपने यूज़ करना है आप इसे निकालिए, देखेंगे आप कभी भी इसमें किसी तरह के लम्स नहीं आने वाला है, यानी कि ये जमने वाला नहीं है। आपके पास एक्स्ट्रा कंटेनर ना हो तब भी ये ट्रिक काम करने वाला है। और अगर आपके घर का जो हॉर्लिक्स है वो रखे रखे जम जाता है तो ये वाले ट्रिक को आप यूज़ करिएगा। नेक्स्ट यूज़फुल हैक है मेरा सॉफ्ट ड्रिंक की बॉटल को लेके। जब भी हम इसे फ्रिज में रखते हैं आप देखते होंगे कि ये सॉफ्ट ड्रिंक की जो बॉटल्स होती हैं ये कुछ इस तरीके से फिसलती है, यानी कि ये रहती नहीं है अपनी जगह, जिस तरफ भी ये लुढ़कती हैं लुढ़कती ही रहती है। तो इसके लिए हमने यूज़ करना है इरेज़र का। बच्चों को जो इरेज़र होता है ना रब करने वाला, उसका यूज़ करना है और कुछ इस तरीके से लगा देना है। इसके बाद आप देखेंगे इन बोतल का लुढ़कना बंद हो जाता है। तो आपके भी फ्रिज में बोतल रखते वक्त प्रॉब्लम होती है तो इस टिप को आप ज़रूर यूज़ करिएगा।
चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला यूज़फुल हैक है मेरा नमक को लेके। तो यहाँ नमक को मैंने थोड़े से पानी में मिलाया है और कुछ इस तरीके से घोल बना के हमने रेडी करना है। इस घोल का हम यूज़ करने वाले हैं आज किचन में। तो यहाँ लिया है मैंने किचन डस्टर और इसका हम यूज़ करने वाले हैं किचन के सारे टाइल्स पे। तो अक्सर क्या होता है, हम किचन में कितना भी क्लीनिंग कर लें, हम चींटी, कॉकरोच और आने वाली छिपकलियों को नहीं रोक सकते। तो इसके लिए ये बेस्ट जुगाड़ है। इस सॉल्यूशन को बनाने के लिए हमें एक रुपया भी नहीं खर्च करना होगा। बस घर में रखा हुआ नमक और पानी का हमने यूज़ करना है और घर के किचन में या घर के किसी भी कोने में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। मैं स्पेशल इसका यूज़ करती हूँ किचन में क्लीनिंग करने के लिए। अगर किचन में थोड़ा सा भी फूड पार्टिकल रह गया है तो मेरे किचन में तो ये प्रॉब्लम है कि बहुत जल्दी से लाल चींटी आ जाती है। स्पेशल गर्मियों में तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और किसी तरह का केमिकल हम किचन में यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि हम यहाँ पर खाना बनाते हैं, कभी सब्जियाँ रख देते हैं, कभी बेलन चकला या स्पून चमचे हम रख ही देते हैं गैस स्टैंड के आसपास। और अगर किसी तरीके का केमिकल यूज़ करते हैं तो वो हमारी हेल्थ के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है। तब आप ये नमक पानी वाला जुगाड़ कर सकते हैं और इससे आप देखेंगे कभी भी चींटी आपकी गैस स्टैंड के आसपास नहीं आने वाली है, क्योंकि हम गैस पे बहुत सारा काम करते हैं, दूध उबालते हैं, खाना बनाते हैं, रोटी बनाते हैं, सब्जी बनाते हैं। अगर कुछ भी रह गया है तो चींटी बहुत जल्दी से आ जाएगी।
जब भी आप किचन क्लीन करते हैं, क्लीन करने के बाद में थोड़ा सा पानी में नमक मिलाकर इस तरीके से कपड़ा इसे घुमा दीजिएगा। आपको कभी भी चींटी, कॉकरोच या किसी की तरह के का कीड़ा आपके किचन स्टैंड के आसपास नहीं दिखने वाला है और ये ट्रिक बहुत ही काम करता है। वीडियो यूज़फुल है, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पे पहली बार आ ही गए हैं तो सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाइएगा।
हार्पिक और न्यूज़पेपर को लीजिए। हार्पिक को आप थोड़ा सा न्यूज़पेपर में डालिए और इस तरीके से घर के जितने भी पानी के मग्गे हैं, स्पेशली जो बाथरूम में यूज़ होते हैं, उनका आप बहुत अच्छे से क्लीनिंग कर सकते हैं। जब पानी के मग्गे का हम डेली यूज़ करते हैं तो इस पर पानी के दाग आ जाते हैं, काले काले निशान हो जाते हैं, जिसके बाद में ये देखने में बहुत ही गंदे लगते हैं। इसके दो दाग धब्बे होते हैं वो आसानी से निकलते भी नहीं हैं, पर हार्पिक से आप कुछ छः सेकंड में ये दाग क्लीन कर सकते हैं। हार्पिक का जब भी आप यूज़ करें हैंड ग्लव्स ज़रूर पहनें, क्योंकि हार्पिक हाथों पे रिएक्शन करता है, काफ़ी सारी जलन भी करता है। तो हैंड ग्लव्स का यूज़ करें, नहीं तो आप इस तरीके से पॉलीबैग से भी काम चलाओ हैंड ग्लव्स बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने हाथों हाथ आपकी आंखों के सामने ही इस पानी के मग्गे को क्लीन किया है। बस न्यूज़पेपर पे हमने थोड़ा सा हार्पिक लेना है। इसी तरीके से हमारे घर में बहुत ही यूज़फुल जो सामान है वो है डस्टिंग सूप। तो आप डस्टिंग सूप का शायद ही कभी क्लीन करना देखे होंगे और इसको क्लीन करना आसान भी नहीं होता है, क्योंकि पूरे घर की गंदगी साफ़ करती है और इसको क्लीन करना पसंद भी नहीं किया जाता है। पर जो चीज़ हमारे पूरे घर को क्लीन कर रही है, अगर वही क्लीन नहीं है तो घर कैसे क्लीन हो सकता है। तो जब भी आप डस्टिंग सूप को यूज़ करते हैं डेली लाइफ में, तो इसे हफ्ते में एक या दो बार इस तरीके से हार्पिक की मदद से अच्छे से क्लीन कीजिए। स्पेशली जहाँ पर हम इसकी पकड़ बनाते हैं, यानी कि जहाँ पर हम इसको पकड़ते हैं उस हिस्से को ज़रूर क्लीन कीजिए, क्योंकि डस्टिंग सूप का भी क्लीन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे हमारे घर का झाड़ू क्लीन होना ज़रूरी है, उसी तरीके से डस्टबिन और डस्टिंग सूप का भी क्लीन होते रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसे हम डायरेक्टली हाथों से टच करते हैं और इसी हाथों से हम दूसरे काम भी करते हैं। हार्पिक का यूज़ आपने बहुत तरीके से किया होगा। इस तरीके से प्लास्टिक के बर्तनों पे करके देखिएगा, कुछ ही सेकंड में क्लीनिंग हो जाती है। जो काम हमारा घंटों का है ना, वो मिनटों में हो जाता है। तो इस वाले यूज़फुल ट्रिक को ट्राई करना तो बनता है। एक बार आप इसे करेंगे, यकीन मानिए आप लाइफ टाइम इसे अपना लेने वाले हैं, क्योंकि इसे क्लीनिंग बहुत आसानी से और बहुत जल्दी हो जाती है।